हेलो स्थो क्या हला है आज में बताने वाला हूँ मेरे पूरे कलेक्शन में से मेरे टॉप 5 फेवरेट वाचिस कौन से है मतलब अगर यहां पे टूफान आ जाए या मान लीजे घर के अंदर कोई भूत गुश जाए तो मेरे पास अगर मौका है कि मेरे सारे वाचिस में से सिर्फ 5 फेवाचिस अपने पास रख सकता हूँ तो वो कौन से पास वाचिस होंगे अच्छा एक डिस्कलेमर दे दो जो 5 फेवाचिस मेंने सेलेट कर इह इनसे महेंगी watch है ये 300 watch और इस 300 से भी महेंगी है ये citizen watch बट ये दोनों watches मेरे top 5 list में नहीं है तो कहने का मतलब आपके watch की MRP price decide नहीं करेगे कि आपकी पसंद या नापसंद क्या है similarly मेरे favorite Seiko watch से ये Seiko watch latest है इसमें ज्यादा better features है और ज्यादा costly भी है बट again ज़रूरी नहीं है कि latest model हमेशा पुराने version से better हो ये सब मैं आपसे इसलिए कहा रहा हूँ so that आप मेरे watches को देख करके ऐसा ना feel करें कि पंकज भाई के पास तो ये वाली watch है इस वाले की brand की है तो ये ही watch best है नहीं ऐसा नहीं है मैं आपको मेरे top 5 watches दिखा दोँगा but आपको recommend सिर्फ एक ही watch करूँगा क्योंकि finally आपके हाथ में अभी जो watch है वही आपके लिए सबसे best है because मेरी पसंद और आपकी पसंद different हो सकती है so buy what you like, not what I like or not what other YouTubers like कोई और आपके watch के बार में क्या सोच रहा है इससे कोई फरक नहीं पड़ता है तो ग्यान जाला हो गया, चले ही first watch पड़ते है सेको की बात हो रही है, तो सेको से ही start करते है भाई मैंने बहुत सारे तो नहीं बट ठीक टाक watches खरीद लिये है पर कभी-कभी आप कुछ ऐसा खरीद लेते हो जो आपको double satisfaction देता है जैसे मानलो आपकी शादी एक सही लड़की से हुई है वैसे लड़किया सारी अच्छी होती है तो मानलो आपने एक अच्छी लड़की से शादी कर ली तो आपके रिष्टेदार जेनरली क्या कहते है शर्मा जी के लड़के की शादी होगी है सुना है बहुत पैसे वाली लोग है हाँ? अच्छा हाथ मारा है तो कहने के मतलब इस वाच को देखकर मेरी फैमली भी मुझसे यही कहती है कि अच्छा हाथ मारा है यार इतना ब्यूटिफुल सनबस डाइल है इसका एंड उस पे यह अपलाइड इंडिस जिसकी फिनिशिंग टॉप क्लास है अगर इस वाच पे रोलेक्स का नाम होता तो लोग बिना कोई सवाल करें पता नहीं कितने लागों रुपए पे करते हैं इस वाच को खरीजने के लिए इवन अभी भी यह एक हाइली सॉट आफ्टर वाच मॉडल है वैसे इंडिया में यह वाच मिलेगा नहीं बिकॉज सेको ने इस मॉडल को डिसकंटिनु कर दिया है तो आपको जैपाइन से या अमेजोन युएस से यह वाच मिलेगा बट अगेन कस्टम सेंड शिपिंग चार्जिस वगरा एड हो जाएंगी बट वर्ट इड है यह वाच अटलिस मेरे लिए ऐसा मैं बहुत होता हूँ क्योंकि मेरे पास नया सेको फाइ मॉडल भी है कंपरिशन करने के लिए बट परिसनली मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप नया मॉडल ही खरीदे बिकॉस इस नये वाले में नया 4R36 मॉमेंट है बड़ी डाइल है एंड बेटर वाट रिस्टेंस है तो लेट्स मूड तो नेक्स वाच भाई मैंने इंट्रो में जॉम्बी अटाक की बात करी थी तो ऐसे सिचोशन में एक नॉर्मल वाच चल नहीं पाएगा बहुत टाइम तक टिक नहीं पाएगा आपको एक तकड़ा वाच चाहिए जो किसी भी सिचोशन में आपके साथ हो चाहे बारिश हो चाहे तुफान हो या चाहे आपका वाच ट्रक के नीचे आ गया हो एड़ दे अड़ दे आपकी वाच चलती रहनी चाहिए एक्जाक्ली इसी सिचोशन के लिए बना है यह कैस्यो जी शॉक और इस वाच को कोई भी एपल का लेटेस्ट वाच या कोई भी रोलेक्स का वाच बीट निकर सता है और इसी लिए यह वाच मेरा सेकेंड बेस्ट वाच है फ्रॉम माई कलेक्शन यह स्क्वेर जी शॉक है और इसका डिजाइन स्ट्रक्चर बहुत क्लोजली मिलता है सबसे फर्स्ट वाले 1983 रिलिस जी शॉक मॉडल से वैसे मुझे बड़े वाले जी शॉक पसंद नहीं आते तो फिर वो है यह DW-5600 आपके लिए भी यह जी शॉक वाच बिल्कुल परफेट होगी मेरी गारेंटी है आप इस वाच को लीजिए कभी भी रिग्रेट नहीं करेंगे पांच आर के प्राइस पर अमेजॉन पर अवेलेबल है बट आप मेरी वाले गलती मत करना मैंने इस न आगे बढ़ते हैं भाई मुझे वाइड वाली ट्रेस वाच पसंद है और इसलिए आपने देखोगा मेरे पास कुछ वाइड ट्रेस वाच है जैसे यह बुलोवा वाइड ट्रेस वाच टीसो जीमटी और यह ऑफ वाइड टाइमेक्स क्रोनोग्राफ बड़ अगर मुझे एक ही वाइड टाइल चूश करनी हो तो इस वाच यह एक्जाक्ली वाइड टाइल नहीं है इस सिल्वर संबस्टाइल बट जड़ा देखो इस वाच को इंडिया का फर्स्ट मेकानिकल वाच 1960 डिजाइन अगर आपको इंडेपेंडेंस से अब तक इंडियन वाच बेकिंग जनता देवनागरी, हम्ट कोहिनुर बट जो बात इस सिल्वर जनता में है जितनी खूबस्रत यह वाच है इस वाच का जो हिस्तोरिकल इंपोर्टेंस है यह वाच मुझे अपनी मिट्टी से मिलाता है जिस मिट्टी से मैं आया हूँ जिस मिट्टी से आप आये हो बाग क्य list of money है बेकार है तो यह वाच आपके लिस्ट में क्या कर रहा है गुड क्वेस्टन देखो भाई कुछ वाचे सा ब्रैंड नेम बजेट स्प्रिकेशन और टेक्निकल बारिक्यों को देख करके लेते हो पर आप भी मानोगे और आपके पास भी ऐसे वाचिस होंगे जिनको आप टेक्निकली या वैली फोर मनी वाइस कंपेर तो नहीं कर सकते है बेकार है बट आपके पास इसलिए है विकोज आपको वह वाच पसंद है तो यह वाच भी कुछ ऐसे ही है इस बुलोवा वाच से मुझे प्यार हो गया है बाकी अगर आप जानना चाते हो तो यह एक आटमे अगरेशन नहीं मिलेगा तो इसलिए आपको इंडिया से बहुत दूर जाना पड़ेगा रश्या में एक शहर है किस्टफ फॉल यहां जाना पड़ेगा क्योंकि यह वाच इसी किस्टफ फॉल वाच फैक्टरी से बनकर आई है यह वाच तक आमफिबियन स्कूबारूड ए पहला रिलाइबल 200 मिटर्स वाटर रिजिसंस वाला डाइव वाच होगा करता था वैसे 200 मिटर्स वाले कलेक्शन में मेरे पास है कुछ वाचिस जैसे कैसे दूरो ओरेंट मैको एंड इन्विक्टा प्रो डाइवर अलसो दा डीवलु से हैवलोग बट इस वाच तॉक इन्वर्जेशन सार्ट कर सकते हो इस मेड इन रश्या वाच से वैसे दुख की बात है एचम्टी की तरह वाच्टोग भी लॉसिस में चला गया बैंकरफ्ट हो गया बट अभी इनके वाचिस अवैलेबल है रश्यन वेबसाइट पे जैसे कॉमांडर्स की.com या वाच्टो मेकानिकल वाच्ट पापा तो नहीं रहे बट मेरे पास अपनी अमानत छोड़ गए है तो मैंने बहुत संभाल के रखा है इस वाच को यह टाइटन लेडीज वाच्ट मेरे मॉम की है अगेन फ्रों 1995-1997 उस ताइम की वाच्ट है और यह मेरे लाइफ की पहली वाच्ट जो मेरी तरह आप गलती मत करना डोंट गो फोर ओवर प्राइस वाच्ट इंडा में देखा है लोग वाच्ट रेक्मेंट तो कर देते हैं बट वाच्ट बारे में बात नहीं करते एक वीडियो बना इसके उपर बट व्यूस नहीं आया उस पर बट आप एक बार इस वीडियो क को देख लेना मैं लिंक डिस्क्रफिशन में डाल दोंगा अपना ख्याल रखना दोस्तों और वीडियो पसंद आतो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत बुलना मिलता हो गले वीडियो में बाई बाई जाएंद